कलामून अलाइकूं ट्रेवरिवन इंगलिश में जैसा एकसेंट वैसा प्रोनसियेशन लेकिन मतलब चींज नहीं होता बट एरबिक में एक प्रोनसियेशन की गलती से पूरा मीनिंग चेज हो जाता है और एक्जेम्पल शिफा और शिफा फर्क सिर्फ जेर और जबर का है लेकिन मतलब दोनों का जुदा है अल्ला ताला ने अपने बंदों की रुच्द औ हिदायत के लिए पुरान मजीद नाजिल फरमाया और पुरान करीम के पड़ने, सुनने और देखने को अबादत करार दिया पुरान करीम की तिलावत, इमान की ताज़गी, दिल की पाकीज़गी और रूप की बालिदगी का बिछत्रीन वसीला है जब कोई शक्स पुरान मजीद की तिलावत करता है तो उसे मौजिस फरिष्टों का साथ नसीब होता है कोई वो, आधिया हमकलामी का शरफ हासिल करता है पुरान पाक का एक हर्फ तिलावत करने पर दस-दस नेकियों का सभाव लिखा जाता है पुरान मजीद में जहां तिलावत के फजाई मस्कूर हैं जहां पर तिलावत करने के फजाइल जिक्र किये गए हैं वहीं तिलावत करते वक्त के गवानी और आदाब का लिहाज रखने की भी बड़ी ताकियत की गई है कुरान मजीद में अल्दा का इर्शाद है कि जिन लोगों को हमने किताब अता की यानि पुरान अता किया वो उसकी ऐसे तिलावत करते हैं जैसा उसकी तिलावत करने का हक है एक दूसरे मकाम पर इर्शाद होता है कि वरत दिले पुरान तर्दीला कि पुरान मजीद को ठहर ठहर कर पढ़ो यानि तजवीद के साथ पढ़ो रसूल अैसे हैं इसलिए निय 아रशाद है कि अपनी अच्छी आवाजों से जीनत दो ना गर्ण वरतël को तजवीद को तजवीद के साथ पढ़ना और आदाब की रियायत करना बहुत ज़्यादा जरूरी है क्यूकि तजवीद से नावाक्वियत की सूरत में आरी बजाए सवाब के गुनाह का मुस्तहक हो जाता है लहाजा अपने और अपने बच्चों के कुरान पर तवज्जो दें और इसकी क्लासेज अटेन करें और इसके लिए आपको अपने घर से कहीं बाहर जाने या अपने बच्चों को कहीं भीजने की जरूरत नहीं है क्यों? क्योंकि तज्वीत की क्लास आप घर बैठे अटेंड कर सकते हैं फेडरल उनिवर्सिटी में अपना इंडॉल्मेंट करवा कर क्योंकि फेडरल उनिवर्सिटी एक उनलाइन उनिवर्सिटी है कि जहाँ पर आप अपना enrollment करवाएंगे और उसके बाद आपको यहाँ पर बेहतरीन और expert teacher मिलेंगे जो आपको बेहतरीन तरीके से आपके मनपसंद subject की तालीम देंगे लहाजा मजीद मालूमात के लिए www.federaluniversity.com पर चाहें या फिर गूगल प्ले स्टोर से फेजर उनिवर्सिटी आप डाउन्लोड करें Assalamualaikum